फ्रेंट्स वेलकम टो अनिश्का बटरफ्लाई दोस्तों मैं विसे और एक धूमाधासा फूद ब्लोग के साथ चली आए हो अनिश्का बटरफ्लाई में दोस्तों ये जो व्यू देख रहे हैं ये है लिट्टी चोका जीहां दोस्तों बिहार और पटना में सबसे पॉपुल कोई रिपलेस्ट में नहीं होता है दोस्तों और मैं चली गई थी हमारे यूहां पे ककोलगाजीपल के जगावा है जहां पर लिट्टी चोखा बन रहा था कैसे लिट्टी चोखा बनाता है उसका एक मतलब लाइव वीव आप लोग देख पारे लिट्टी जो है मतलब नॉ रोटी की तरह होता है उसके अंदर सत्तू उसको स्टापिंग किया जाता है थोड़ा सा मसाला के साथ और उसके साथ दिया जाता है चट्पटा साथ चट्नी जो के टमाटर के साथ बनाया जाता है वो टमाटर का जो चट्नी होता है एक्चली टमाटर को रोस्ट करके जाता है देखिए जो मंदर जनाब है यह वह सर्फ कर रहे है दो लिटी के साथ आलू चोखा और उसके साथ चटनी डाल के दे रहे है और ऐसे लिटी बना जाता है जैसे के पीठा बनाते है ना बेंगॉली लोक ऐसा देखिए गोल-गोल करके सम बीच में पूर डाल देते जो सत्तू वाला पूर ऐसे करके फिर इसको सेक आ जाता है डोटी के दार सेकते है उसके साथ जब इस मतलब धूरा सा सेकना हो जाता है सेकने के बाद इसके आलू चोखा उसके उपर में डाल देते और चटनी वगड़ा देके चाट मसाला वगड़ा देके सर्प किया जाता है और उसके साथ मतलब सबसे जो इसका अच्छी बात है बहुत ही कम पैसे में मिलता है मानिके पॉकेट में पैसा नहीं है कम पैसे में कुछ खाना है दस रूपिया के अंदर तो अड़ाम से आपको लिप्टी चोखा मिल जाएगा दो लिप्टी और उसके साथ जो अलू लगा या सुबा सुबा भूख लगा कम पैसे में कुछ खाने का अगर इच्छा हो जाए तो 10 रूपिस में लिप्टी चोखा है अग्दम मतलब सूपर हिट है दोस्तों और जादा तर विहार से जो लोग बिल्यों करते हैं मारे कोलकाता में सबी लोग लिप्टी चोखा ख खाना भी हो जाता है और यह जो जनाब है यह थोड़ा मने गुसा हो जा रहे ते मेरे उपर पर वैसे मेरा फूद लॉख